किसके साथ खेसारी लाल या तो ज़्यादा कमफर्टेबल होते हैं काम करने में काजल रागवानी या अक्षरा सिंग या यू कहले कि अक्षरा सिंग के साथ उन्हें अच्छा लगता है काम करने में या फिर काजल रागवानी के साथ जी हाँ तो इसका सटीक और सही जवाब पहली बार हुआ आपके लिए लेकर आये हैं आपको बता दे कि अगर फिल्मी आकडों को देखा जाए तो काजल रागवारी के साथ खेसारी लाल यादों ने अब तक की सबसे हिट फिल्में दी है आपको यहाँ यह बता दे कि इन दोनों की जोड़ी हिट की गैरेंटी मानी जाती है और वहीं वाक्स ओफिस पर अक्षरा और खेसारी की जोड़ी को भी कम आका नहीं जाना चाहिए इन दोनों की जोड़ी भी इतनी popular है कि इन दोनों की फिल्म में hit भी होती है और लोगों के सामने buzz भी create करती है लेकिन जब से पवन के साथ अक्षरा का break up हुआ है वो कहीं न कहीं गाहे वगाए खेसारी लाल यादों के साथ फिल्मों में नजर ही आ जाती है फिर वो आईटम सौंग हो या फिर उनकी आने वाली एक फिन जो अभी अंटाइट आपको है यह बता दे खेसारी लाल यादो खुद भी किसी को अपना फेवरेट तो नहीं बता लेकिन हाँ उन्हें सबसे जादा काम करने में मजा काजल रागवानी के साथ आता है खेसारी कहते हैं कि उनके साथ उन्होंने इतनी जादा फिन में कर ली है कि अब उनके साथ उनकी केमेस्ट्री एकदब पर्फिक होती है और काम कब हो जाता है पता नहीं चलता इसके पीछे खेसारी लाल यादो रिजन बताते हैं काजल रागवानी के state forward nature क्या जी हाँ उनका कहना रहता है कि काजल सेट पर आती हैं काम करती हैं और काम खतम होने पर वो अपने सीधे vanity van में चली जाती हैं और वहीं से pack up होने के बाद वो घर लेकिन वहीं अक्षरा सिंग के बारे में बात करें तो खेसारी लाल यादो का experience उनके साथ कुछ जादा ही कड़वा रहा है पहले उनके साथ उनके relationship की खबरे फिर breakup की खबरे और फिर अब एक सिर्फ दोस्ती की खबरे आती हैं वैसे अब आपको हम बता दें कि अक्षरा सिंग के सारी लाल यादों को सिर्फ अपना दोस्त मानती हैं और इंडस्ट्री में अब वो किसी से पंगे नहीं लेना चाती लेकिन वो रूल बखु भी जानती हैं कि अगर भूजपुरी इंडस्ट्री बने रहना है तो हीरो से पंगा नहीं लिया जाता वैसे अक्षरा सिंग और काजल रागवानी में कभी नहीं बनी वो दोनों एक दूसरे को फूटी आँखनी पसंद करती और यहां दुविधा हमेशा खेसारी के जिम्में आ जाती है कि खेसारी किसका दिल तोड़े और किसका दामन्था में तो भाई इस बखेसारी और काजल रागवानी की जोड़ी की डिमांड है तो दुनिया जिस तरफ चलती है लोग भी उसी तरफ चलते हैं इसलिए खेसारी लाल यादों को काजल रागवानी के साथ काम करना जादा पसंद है भूचपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के रिए हमें सब्सक्राइब करना फिल्फुल न भूले